तो हेलो बाबा लोग, आज मैं आप लोगों के लिए लेके आया हूँ एक बहुत ही ज़बरदस्त खबर। ये जानते हैं आज कि शाहरुख खान क्यों कपिल शर्मा शो पे अपनी फिल्म प्रमोट करने नहीं जा रहे।
क्यों, क्या हुई?
वैसे इस बात को समझने के लिए आपको ये समझना पड़ेगा, कपिल शर्मा का शो आजकल वैसे भी थोड़ा टीआरपी पे इतना ज़्यादा नहीं चल रहा।
मैं क्या करूं फिर, जॉब छोड़ दूं?
एक वक्त था जब कपिल शर्मा का शो सबसे बेस्ट शो हुआ करता था, टीआरपी भी थ्री टू फाइव रहा करती थी और अब वो बात नहीं रही है। लेकिन इसके अलावा इसके दो मेन रीजंस हैं। पहला, बॉलीवुड के अंदर एक ओवर एक्सपोजर थ्योरी है। ओवर एक्सपोजर थ्योरी एक्चुअली एक ऐसी थ्योरी है जिसके मुताबिक एक एक्टर को एक पॉइंट तक ज़्यादा नहीं दिखना चाहिए, क्योंकि अगर वो ज़्यादा ओवर एक्सपोज हो गया तो लोगों के अंदर जो उसे देखने की चाह रहती है वो धीरे धीरे डिमिनिश होती जाती है। ये सेम चीज़ आप अक्षय कुमार पे भी लागू कर सकते हैं। मुझे ऐसा लगता है कि अब अक्षय कुमार को आप इतना देख चुके हैं कि आपको उनको देखने की जो चाह है वो धीरे धीरे ख़त्म होती जा रही है और बॉलीवुड में बहुत प्रेवलेंट है। हर कोई एक दूसरे को ये बात समझाता रहता है कि ओवर एक्सपोज मत हो, ओवर एक्सपोज मत हो। मुझे ऐसा लगता है कि आमिर खान भी इतने सालों तक इतने बड़े एक्टर इसीलिए रहे हैं क्योंकि उनके साथ ये एक ऐसी चीज़ है जो हमेशा जुड़ी रही।
अच्छा, हमको सिखा रिया है।
शाहरुख खान को यही चीज़ बहुत ज़बरदस्त वर्क कर गई पठान के अंदर। लोग इतने सालों बाद शाहरुख खान को देख रहे थे तो आधे लोग तो इसीलिए ही चले गए क्योंकि पठान देखनी है और साथ ही साथ शाहरुख खान को दोबारा देखना है। वो बात अलग है कि फिल्म भी इतनी अच्छी थी कि लोगों को फिल्म पसंद आई। मेजर बात इसके दूसरे पॉइंट में है, शाहरुख खान एक्चुअली आर्यन खान के केस के बाद मीडिया को अवॉइड कर रहे हैं। आपने एक चीज़ नोटिस करी है कि शाहरुख खान से एक भी सवाल आज तक आर्यन के केस के बारे में नहीं पूछा गया है। आप इंडियन मीडिया को अच्छे से जानते हैं। अगर मीडिया को ये पता चल जाए ना कि सलमान और ऐश्वर्या राय एक ही जगह पे थे तो उसकी भी इतनी बड़ी खबरें बना देते हैं जो असलियत में सत्य नहीं होती। ऐसे कैसे हो सकता है कि इतना बड़ा केस हो गया और शाहरुख खान से एक भी सवाल नहीं पूछा गया? ये हो नहीं सकता, ये नेचुरली पॉसिबल नहीं है। एक तो पीआर टीम पूरा ध्यान रख रही है कि ऐसा कोई भी क्वेश्चन शाहरुख खान से ना पूछा जाए। दूसरा, अगर वो कपिल शर्मा के शो पे जाते हैं तो कहीं ना कहीं दूसरे मीडिया हाउसेस भी उनसे रिक्वेस्ट करेंगे कि वो उन्हें इंटरव्यू दें और कोई ना कोई ऐसा जर्नलिस्ट ज़रूर होगा जो पोक करेगा शाहरुख खान को। वेल, ये सब जानते हैं कि शाहरुख खान इस वक्त इस चीज़ में फंसना नहीं चाहते और सही भी है, अपने बेटे का केस है, कौन इन चीज़ों में पड़ना चाहेगा। साथ ही साथ कोई भी अक्लमंद इंसान हमेशा यही कहेगा इस केस के अंदर कि इन चीज़ों से दूर रहें तो बेटर है। इसलिए आगे भी मुझे नहीं लगता कि शाहरुख खान आपको किसी भी एपिसोड या शोज़ में नज़र आएंगे, क्योंकि शाहरुख इन चीज़ों को अवॉइड कर रहे हैं।
और मुझे लगता है कि एक सेंसिबल डिसीजन है, कोई भी अक्लमंद आदमी इसी तरीके से ही इस पूरे केस को डील करेगा। लेकिन कपिल शर्मा शो पे आगे भी सेलिब्रिटीज़ आएंगे इसकी कोई गारंटी नहीं है, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है जिस तरीके से टीआरपी के अंदर नीचे गिरावट आ रही है और साथ ही साथ आ, मुझे नहीं लगता कि अब लोग फिल्म्स को प्रमोशन के बेस पे देखने जाते हैं। When you like a film you like a film, if you don't like a film you don't like a film, that's it. इतनी सी बात रह चुकी है, लोगों के लिए प्रमोशन का उतना मायने नहीं रह गया। There was a time 2007 to 2015 जब फिल्म की प्रमोशन एक बहुत बड़ा इवेंट हुआ करता था। Now everyone is okay with it. अब हाँ, हर किसी को पता है आदमी अपनी फिल्म ही प्रमोट करने आया है, तो अब वो चार्म भी नहीं रहा। हालांकि ये चीज़ें सारी शाहरुख ने शुरू करी हैं, शाहरुख ही सबसे ज़्यादा मार्केटिंग किया करते थे और अब वही पीछे हट गए हैं। तो मुझे हंड्रेड परसेंट पता है कि इतना बड़ा स्टार जब खुद ही नहीं जाएगा आगे तो बाकी लोग भी ये सारे प्रमोशन के प्रॉब्लम्स को कट डाउन करते जाएंगे और धीरे धीरे ये प्रमोशंस होनी भी बंद हो जाएंगी। तो ये थी मेरी एक खबरी की खबर जो मैं बहुत ही ध्यान से निकाल के लाया हूँ मुंबई से। हमारे पास बहुत सारे ऐसे खबरें हैं जो आपको ज़बरदस्त खबरें देते रहेंगे बॉलीवुड के बारे में, असली और ज़बरदस्त, कोई फालतू की नौटंकी नहीं। तो stay tune to FilmyByte, मैं आता रहूँगा और आपका एंटरटेनमेंट करता रहूँगा।